कामयाब होने के लिए मेहनत करना पड़ती है और ख़ुद पर यकीन भी रखना पड़ता है। अगर किस्मत की बात है तो ये सिर्फ जुआ खेलने में आजमाई जा सकती है। आज हम आपको एक ऐसी लड़की की कहानी बताते हैं जो कई बार कठिन परिश्रम करने के बाद भी असफल हुई, लेकिन इसके बाद भी उसने हार नहीं मानी और आखिरकार सफलता ने इनके कदम चूम लिए। हम बात कर रहे हैं नमिता शर्मा की। हमारे देश की राजधानी दिल्ली से ताल्लुक़ रखने वाली नमिता, इन्होंने अपनी पूरी पढ़ाई यहीं से की है। 12वीं की पढ़ाई संपन्न करने के बाद ये इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी से इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन में अपनी स्नातकोत्तर की डिग्री ली और लगभग 2 वर्षों तक सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के पद पर एक कंपनी में काम किया। इन्हें अपनी ज़िंदगी में कुछ अलग करना था, इसलिए उन्होंने निश्चय किया कि वो पूरा दिन ये काम नहीं करेंगी और कुछ अच्छा करेंगी। इसके बाद नौकरी छोड़ने का मन बनाया और यूपीएससी की तैयारी करने के बारे में सोचा। अब यूपीएससी इनका सपना बन गया और इन्होंने नौकरी छोड़ दी। परिश्रम से एसएससी और सीजीएल निकाला और इसके बाद अपनी नौकरी छोड़ दी और यूपीएससी की तैयारी करने लगी। उन्होंने अन्य सरकारी जॉब में भी फॉर्म भरा और यूपीएससी की तैयारी करने के साथ-साथ इन्होंने एसएससी और सीजीएल की परीक्षा भी दी। इनमें सफलता हासिल करने के बाद ज्वाइन किया और जॉब करने लगी। लेकिन इनका सपना यूपीएससी था और ध्यान यूपीएससी पर ही लगा हुआ था। इन्होंने अपनी जॉब को करने के साथ-साथ अपनी यूपीएससी की तैयारी शुरू की और यही एक नौकरी थी जिसके कारण इन्हें पैसों को लेकर कोई दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। इन्होंने इस नौकरी को करने के दौरान यूपीएससी की तैयारी जारी रखी और 2 बार यूपीएससी देने का प्रयास किया। निराशा तब हुई जब सफलता नहीं मिली। इसके बाद पहले 2 और बार कोशिश की थी, लेकिन वो बिना किसी तैयारी की थी। अब इन्होंने अपनी असफलता को सीख लेकर तैयारी शुरू कर दी, लेकिन वो लगातार असफल हुए। लेकिन अपनी असफलता से हार न मानकर आगे बढ़ने का निश्चय किया और अपने सपनों को पूरा करने की लगन जगाए रखी। 2017 में इनका प्री और मेंस में क्लियर हुआ, लेकिन ये इंटरव्यू में सिलेक्ट नहीं हो पाए। तब ये फिर निराश हुई, लेकिन इन्होंने तैयारी ना करने के बारे में सोचा। इस दौरान माता-पिता ने उन्हें बताया कि मेरा बेटा एक बार और कोशिश करे। इन्होंने एक बार और फॉर्म भर दिया और इस बार ये अपनी परीक्षा में सफल रही। इस तरह से बार-बार असफलता मिलने के बाद भी हारना नहीं और आगे बढ़ते रहने का एक बेहतरीन उदाहरण नमिता शर्मा सबके सामने पेश करती हैं, जिसके ज़रिए उन्होंने अपने जीवन में अपने लक्ष्य को प्राप्त किया।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.